तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों फाइनली जो है JKSSB ने जो है हेल्थ एंड मेडिकल डिपार्टमेंट का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, उसके स्कोर का शीट जारी कर दी गई है। अब कैंडिडेट्स के माइंड में डाउट हो सकता है कि इसका कितना कट ऑफ गया और अदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ये नोटिफिकेशन में हर एक चीज़ में आपकी दोस्तों जितने भी डाउट्स होंगे वो क्लियर कर दूंगा कि आखिर ये लिस्ट जारी की गई है वो कौन सी लिस्ट है, हर एक चीज़। तो वीडियो कंप्लीट देखना, आपका कोई भी दोस्तों डाउट नहीं रहेगा, हंड्रेड परसेंट इसकी गारंटी मेरी है। फर्स्ट जैसे कि ये रिजल्ट और score sheets of the candidates जो आपका सीबीटी एग्जाम हुआ था उसके रिगार्डिंग फर्स्ट सब्जेक्ट में लिखा हुआ है। हम नीचे अगर चलें तो नीचे अगर सेकंड पॉइंट में आप देखोगे where has the J and K service selection board जो है JKSSB एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार इक्कीस की थी, ठीक है, उसकी डेट बताई गई है और तेईस सौ ग्यारह जो टोटल वैकेंसी निकाली थी, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट डिविजनल कैडर की post related to the various department की, ठीक है। वेयर हैज़ द जो आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ सीबीटी हुआ वो टोटल हुआ बारह सौ दो पोस्टर्स के लिए हेल्थ एंड मेडिकल डिपार्टमेंट का एडवर्टाइजमेंट जैसे कि दो दो हज़ार इक्कीस की जो सत्रह आठ से पच्चीस आठ दो हज़ार तक जो आपका एग्ज़ाम चला। Then उसके बाद जो है अब नीचे बात करें जो आपका स्कोर किस बेसिस पे ये निकाला गया है दोस्तों, जैसे कि आप देखोगे इसमें एक तो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस यूज़ किया गया है, ठीक है, procedure based on the percentile, आपके जो Marks हैं वो परसेंटाइल बेसिस पे शो किए गए हैं, ठीक है। हंड्रेड परसेंट जैसे होता है, ठीक है, आपका एग्ज़ाम हुआ हंड्रेड परसेंट, उस पर आपने साठ परसेंट कुछ कैंडिडेट्स ने लिए, कुछ में चालीस परसेंट लिए, वो अलग अलग बेसिस पे है, ठीक है। तो उसी बेसिस पे ये अभी परसेंटल बेसिस पे आपका जो हुआ है, ठीक है। और नीचे फिफ्थ पॉइंट में देखोगे where has the base on the performance of the candidates in the CBT, जो आपके पास से सीबीटी में उसके बेसिस पे जो है अभी स्कोर आपका जो percentage the procedure has refer to here in above, उसी के बेसिस पे आपका जो है रिजल्ट निकाला है। Now therefore six point में आप देखोगे result और score sheet based on the performance of the candidate the computer based expert social worker और मेडिकल सोशल वर्कर की जो है कश्मीर डिवीजन से कैंडिडेट्स बिलोंग करते हैं। इन दो पोस्टर्स का अभी रिजल्ट जो है जारी नहीं की गया है, इसकी सेपरेट लिस्ट जारी कर दी जाएगी बाद में, ठीक है। थर्ड पॉइंट आप देखोगे जो figuring in the result of the score sheet shall not be entitled a candidate to be shortlisted for the document verification or appear in the selection list and that he she has to fulfill other eligibility condition and the decision of the board in the regarding shall be final. यानी कि जिन कैंडिडेट्स के अभी इस लिस्ट में नाम आया हुआ है उनकी जो Marks हैं वो सिंपल आपका सीबीटी के स्कोर्स जारी की गई है, ना कि कोई डॉक्यूमेंटेशन लिस्ट जारी की गई है। आपकी डॉक्यूमेंटेशन लिस्ट जो है सेपरेटली जारी कर दी जाएगी बाद में, लेकिन अभी फ़िलहाल नहीं। जैसे कि आप नीचे पॉइंट में देखोगे the schedule for the document verification shall be notify separately, यानी आपको बाद में बता दिया जाएगा आपका जो कट ऑफ रहेगा उसके अकॉर्डिंग। और एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ दोस्तों, अब भी कट ऑफ शो नहीं किया गया है, आपका कट ऑफ बाद में भी शो किया जाएगा जब आपकी डॉक्यूमेंटेशन लिस्ट जारी की जाएगी, क्योंकि अभी तक सिंपल ये आपके सीबीटी के मार्क्स जारी किए गए हैं परसेंटल बेसिस पे और कुछ नहीं है। आप कुछ कैंडिडेट्स के कमेंट्स इसके रिगार्डिंग हो सकते हैं कि कट ऑफ कितना गया, तो मैं फिर से क्लियर कर रहा हूँ कि अभी आपका कट ऑफ के बारे में कुछ कंफर्म करी हो, तीन से चार दिन के बाद जारी हो, देन जब आपकी जारी होगी उसमें कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। और सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर जो आपकी ये अभी जो स्कोर जारी किए गए हैं, अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्शन है और आपको लग रहा है कि हमारे मार्क्स कम आए हुए हैं, तो आप देखिए जैसे कि जहाँ पे बताया गया है आपको with in the five days के अंदर आप जो है JKSSB की जो ऑफिशियल ईमेल एड्रेस है वहाँ पे आप जो है अपनी रिप्रेजेंटेशन रख सकते हो, और आपकी अगर बिल्कुल उस पर अगर होगा तो बिल्कुल आपके मार्क्स इंक्रीज़ हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। किसी भी कैंडिडेट्स की अगर होगा कि उसे लगेगा कि मेरे मार्क्स कम है, नहीं मेरे मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं, तो बिल्कुल वो पाँच दिन के अंदर अंदर अपनी जो है वहाँ पे JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे, सॉरी ऑफिशियली ईमेल एड्रेस पे आप ईमेल कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। बाकी रिजल्ट आपने देख लिया, ठीक है। आपके जो परसेंटल बेसिस पे स्कोर जारी किए गए हैं, परसेंटल बेसिस पे एग्जैक्टली नहीं बताया कि आपके कितने मार्क्स आए हुए हैं, ठीक है। सिंपल आपको परसेंटल बेसिस पे बता दिए गए हैं स्कोर। दोस्तों ये थी वीडियो, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक और शेयर करना दोस्तों ना भूलना। अगर कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना, तो बिल्कुल मैं जल्दी उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा दोस्तों। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और फिर से मैं क्लियर कर रहा हूँ कि अभी तक आपका कट ऑफ एग्जैक्टली जारी नहीं किया गया है, आपकी जब डॉक्यूमेंटेशन की लिस्ट आएगी उसमें कट ऑफ पूरा क्लियर होगा कि आपका जो एग्जैक्टली कट ऑफ कितना गया हुआ है। ये सिंपल आपके स्कोर मार्क्स हैं और कुछ नहीं है।